आशा कार्यकर्ता इन दिनों संघर्षरत हैं, आंदोलनरत हैं। हाथों में चूड़ियां लेकर अपनी मांगों को लेकर पटना में उतरी हैं। मांग है वेतन पच्चीस हजार और सरकारी कर्मी बनाने की बात। नमस्कार, मैं हूं सुनील बॉबी। आशा वर्कर्स के लिए यह खबर बनाई गई है और आपने पटना में गर्दनी बाग में संघर्ष कर रहे हैं। बीते दिन आपके द्वारा गर्दनी बाग में सरकार के खिलाफ धरना प्रदर्शन किया गया, अपनी मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन किया गया। काफ़ी संख्या में आशा वर्कर्स जो हैं, ममता दीदी भी जो हैं और कई वर्कर उनके साथ उस आंदोलन में सम्मिलित हुए। सभी आशा दीदी के हाथों में चूड़ियां थी और कह रही थी कि यह चूड़ी Nitish kumar के लिए लेकर आए। जब मीडिया ने उनसे पूछा कि आपकी धरना का उद्देश्य क्या है, तो उन्होंने कहा कि हमें कुछ भी नहीं मिलता है, केवल कमीशन मिलता है, काम करने पर कमीशन दिया जाता है। हमें कमीशन नहीं चाहिए, हमें वेतन चाहिए। वेतन कितना चाहिए? पच्चीस हजार चाहिए। हालांकि उनको कहना था कि तब तक हमारा यह आंदोलन जारी रहेगा जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं होती है। आरोप लगाया गया कि बिहार सरकार नारी सशक्तिकरण की बात करती है, लेकिन यहाँ हम नारी शोषित हो रहे हैं। हमें कोई मानदेय या वेतन नहीं दिया जाता है, बल्कि कमीशन पर यानी कि प्रोत्साहन राशि मात्र मिलती है। हमें ड्यूटी कब करना है यह भी कोई निश्चित नहीं है, चाहे दिन हो या रात हो। अगर वह मरीज मिल जाते हैं, परसों वाली मरीज मिलती हैं, तो उन्हें लेकर अस्पताल तक जाना होता है, रहना होता है, तो हमें चौबीस घंटा अलर्ट रहना पड़ता है और मात्र प्रोत्साहन राशि सरकार देती है। हमें भी वेतन चाहिए, सरकारी कर्मी हमें बनना बनाना होगा, कम से कम पच्चीस हजार वेतन देना होगा।
आशा वर्कर्स का कहना है कि चाहे संडे हो या मंडे, हमारा हर दिन वर्क होता है। देखिए, जब तक आप आशा कार्यकर्ता हैं तो ये समझ लीजिए कि जब तक आपकी मुद्दा मीडिया में नहीं उठाई जाती है तब तक सरकार तक पहुंचना बड़ा मुश्किल होता है। आपका आंदोलन सार्थक है, पहुंच सकती है आपकी आवाज़, लेकिन थोड़ा सा आप मीडिया पर फोकस करें ताकि जो भी मीडिया है आपकी बातों को उठा सके। आपकी मांगों को मीडिया समझ नहीं पा रही है कि क्या है मांगे, क्या है आपका वर्क है। तो आपका वर्क क्या है, आपकी मांगे क्या है, मांग पत्र में आपने क्या अंकित किया है, इन चीज़ों को हम तक पहुंचाएं। आप चाहते हैं कि हमारे चैनल पर आपकी आवाज़ें बुलंद हो, आपकी आवाज़ें उठाई जाए, तो हमें वह तमाम दस्तावेज उपलब्ध कराएं जो आपकी मांगे हैं। कितनी संख्या आपकी है उससे अवगत कराया जाए। आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर वह कागजात भेज सकते हैं और चैनल को आप सब्सक्राइब कर दिए, कमेंट बॉक्स में भी लिखिए। पहले तो सुन लीजिए, जितने भी आशा या ममता दीदी हैं वह सभी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो हमारी ताकत बढ़ेगी और आपकी आवाज़ हम बुलंदी से उठाते रहेंगे। तो सबसे पहले खुद भी सब्सक्राइब कीजिए और आप अपने घर परिवार रिलेटिव सभी के पास चैनल का लिंक भेजकर सब्सक्राइब करने के लिए कहिए ताकि आपकी संख्या बड़ी हो। और सभी आशा कार्यकर्ता, ममता कार्यकर्ता जो भी हैं, सभी कमेंट बॉक्स में लिखिए लिखिए आप आशा हैं या ममता हैं, जिससे आपकी उपस्थिति दर्ज होगी। सरकार जानेगी कि ममता दीदी, आशा दीदी बिल्कुल सक्रिय हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और करवाइए। बस आपके पास ये वीडियो पहुंचने वाली है, पहुंचते ही सारे ग्रुप में आप इसको शेयर कीजिए, अपने सारे ग्रुप में, सारे आशा के पास, और उन्हें देखने के लिए बोलिए और चैनल को कहिए कि सब्सक्राइब कर कीजिए और अपने पूरे जितने भी घर में मोबाइल्स हैं या आपके जितने भी परिवार हैं सभी को इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बता कहिए, ताकि जब भी हम आवाज़ उठाएं तो आपका वीडियो देखने की संख्या जो है काफ़ी हाई लेवल पर जाए, सरकार तक वीडियो पहुंचे, सरकार माने देख रही है, आपकी उपस्थिति देखी जाती है कि कितने लोग सक्रिय हैं जो अपनी मांगों को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। तो इस वीडियो को आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में कीजिए और जितना हो सके चैनल को सब्सक्राइब करवा दीजिए। तो निश्चित तौर पर लगातार कई वर्षों तक से आशा या ममता या जितने भी और इनके साथ वर्कर्स हैं कार्य कर रहे हैं। कार्य करने के बदले उन्हें प्रोत्साहन राशि मिली जाती है, कमीशन उनका नाम देते हैं इन लोग।
ग्रामीण क्षेत्रों में अगर कोई भी महिला प्रसव से प्रसव अवस्था में रहती है तो उन्हें एम्बुलेंस के बुलाकर हॉस्पिटल तक ये पहुंचाती है, जहां तक हमें जानकारी है, और उसके बदले इन्हें प्रोत्साहन राशि दी जाती है। लेकिन इनका वर्क किस दिन है या नहीं है यह कहने की जरूरत नहीं है। इनका वर्क जो है, चाहे संडे हो या मंडे, या दिन हो या रात, हर समय यह एक्टिव रहती हैं, कार्य करती हैं। अब जब सरकार चाहती है कि ये काम करें और इनकी जरूरत अगर है तो निश्चित तौर पर इन्हें राज्यकर्मी, सरकारी कर्मी सरकार को बनाना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये वर्क कर रहे हैं। हाँ, लगता है कि इन्हें हर हमेशा वर्क नहीं लिया जाता है तो इन्हें वर्क अस्पतालों से जोड़ दिया जाए, ग्रामीण क्षेत्रों के अस्पतालों में इन्हें जोड़ दिया जाए और जिस प्रकार से सभी सरकारी कर्मी कार्य करते हैं इन्हें भी अस्थायित्व मिले। मांग तो पच्चीस हजार है, लेकिन अगर इनका वर्क जोड़ दिया जाता है तो जितने अन्य वर्कर्स को मिल रहे हैं, जहां इन्हें स्थापित किया जाए, उनके अनुरूप इनको भी मानदेय मिलना चाहिए। तो कम से कम तो बीस से पच्चीस हजार से कम इन्हें पैसा, वेतन, मानदेय कहिए, नहीं मिलना चाहिए। पच्चीस हजार तो जरूर मिलना चाहिए। तो लगातार आशा दीदी हों, ममता दीदी हों, इनके द्वारा आंदोलन किए जा रहे हैं। काफ़ी संख्या में पटना में आशा कार्यकर्ता पहुंची और अपनी मांगों को लेकर आवाज़ बुलंद किए। नारी सशक्ति की बात करने वाली सरकार के समक्ष खुद के नारी बताते हुए गुहार लगा रही थी कि हमें भी इंसाफ चाहिए, हमें भी सम्मान चाहिए। हाथों में चूड़ियां थी, अलग दिख रही थी। अब इन्हें ज़रूरत है मीडिया में, मीडिया के माध्यम से खबरों को उठाने के लिए। तो हमने आपके लिए कदम बढ़ाया है। आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भेजिए अपने पूरी मांगों को। नंबर नोट कर लीजिए, nine nine three four four five double zero two zero. फिर से सुनिएगा, निन्यानवे चौंतीस पैंतालीस डबल जीरो बीस, निन्यानवे चौंतीस पैंतालीस डबल जीरो बीस। इस व्हाट्सएप नंबर पर अपने मांग पत्रों को भेजिए। कब से आशा की या ममता दीदी की जो भी हैं यहाँ पे इनकी बहाली हुई है, कब से आप वर्क कर रहे हैं, इनका वर्क कितने सालों तक हो गया, कितना आपको वह भत्ता मिलता है, प्रोत्साहन राशि मिलती है, क्या क्या लाभ मिलते हैं और आपकी मांग क्या है, सरकार को आपने मांग पत्र क्या सौंपी है, उन तमाम चीज़ों से हमें अवगत कराएं। मीडिया में आपकी बातें उठाई जाएगी। निश्चित तौर पर जब भी बातें हर तरफ से उठने लगेगी तो आपको वह सम्मान वापस ज़रूर मिलेगा। तो हम वीडियो को लंबी नहीं करना चाहेंगे और आपको बताना चाहेंगे कि निश्चित तौर पर चुनावी वर्ष है और आपकी मांगों पर सरकार विचार करेगी। जैसा कि सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि सरकार तक यह बातें पहुंच गई है और उस पर विचार होगी, लेकिन इस मुद्दे को और थोड़ी गंभीरता से और सही साफ साफ स्वरूप में सरकार के सामने उठाने की ज़रूरत होगी। अब आपको लग रहा होगा कि ये वीडियो में केवल यही बात बता रहे हैं, तो निश्चित तौर पर आप या समझ लीजिए कि थोड़ी सी आवाज़ आपकी उठी है, बात सरकार तक पहुंच गई है। तो निश्चित तौर पर आप हमारे साथ बने रहिए और चैनल को चलते चलते एक बार फिर से कहते हैं कि सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब कीजिएगा तो आपकी ही फायदा होगी, इसमें कोई पैसा वगैरह लगने वाली बात नहीं है। फिलहाल दीजिए हमें इजाज़त, फिर मिलते हैं आपके लिए कोई बड़ी खबर लेकर। धन्यवाद।